ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं अभी हम यहाँ पे हमारा नेक्स्ट लेक्चर। अब इसके लास्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, हमने क्लासिफिकेशंस पढ़े थे अकाउंट्स के। आपको पता है ना, अकाउंट्स का नाम नामकरण किया गया था और पीछे क्या किया था, अकाउंट ना वही सरनेम लगाया था। उसके बाद हमने देखा पर्सनल अकाउंट, रियल अकाउंट और क्या देखा, नॉमिनल अकाउंट। तो अब हम यहाँ पे बहुत सारे इलस्ट्रेशंस मतलब बहुत सारे एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे ताकि उसके बाद Textbook में कुछ भी दिया हो वो आप सॉल्व कर पाओ। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स एक साथ लिए हुए हैं, तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या है, मोहित कैपिटल। मोहित कैपिटल, मोहित मतलब किसी इंसान का नाम है, कैपिटल मतलब क्या, वो पैसा वो इन्वेस्ट करता है बिजनेस के अंदर, उसको क्या बोलते हैं, कैपिटल। अभी के लिए कैपिटल को इतना ही समझो। तो मोहित इंसान का नाम है, तो ये कौन से अकाउंट में जाना चाहिए, पर्सनल अकाउंट में जाना चाहिए। किस में जाना चाहिए, पर्सनल। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ पर्सनल। अब उसके बाद क्यों ये पर्सनल में आपने डाला, बताओ ना, इसका रीजन क्या है, क्या है ये, ये किसी इंसान का नाम है। क्या है ये, किसी इंसान का नाम है, मतलब ये क्या है, इंडिविजुअल। सब टाइप आपने कैटेगरी की, क्या इसको इंडिविजुअल के अंदर क्या किया आपने, क्लासिफाई किया। अब नेक्स्ट देखो क्या है, Poona university account. Poona university मतलब ये कोई जगह यूनिवर्सिटी, आप जाओ किधर पूना यूनिवर्सिटी नाम का कोई इंसान मिलेगा आपको, नहीं मिलेगा। That is what artificial. पर मेन टाइप क्या होगा, पर्सनल अकाउंट ही होगा। तो मेन टाइप के अंदर तो पर्सनल लिखोगे, ठीक है, मेन टाइप तो क्या लिखोगे, पर्सनल, और सब टाइप के अंदर क्या लिख दोगे, यहाँ पे क्या है ये आर्टिफिशियल है ना, और क्या है ये यूनिवर्सिटी है। आर्टिफिशियल क्यों लिखा आपको समझ में आया? यहाँ पे आर्टिफिशियल इसलिए लिखा क्योंकि ऐसा कोई नाम का इंसान ही नहीं है, आपको बताया था ना। तो पर्सनल आपको याद है क्या था, यहाँ पे हमने क्या था, नेचुरल पर्सन किया था, बराबर है ना। उस तरीके से ये क्लासिफिकेशन आपको करना है। Ram who owes rupees hundred, तो राम, एक मिनट ये सिर्फ कट कर दो, ये सिर्फ राम है। राम, राम किसके अंदर क्लासीफाई होगा, राम इंसान का नाम है, तो ये क्या होगा, पर्सनल होगा। या आपको अगर रखना है who owes rupees ten, तो ये पहले तो सबसे पहले क्या क्लासीफाई होने वाला है, पर्सनली हटाई दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो क्या क्लासीफाई करोगे, पर्सनल, और क्या कहलाएगा ये, इंडिविजुअल, क्योंकि ये किसी इंसान का क्या है, नाम है। Shyam to whom fifty rupees is payable, तो उस इंसान को पे करना, लेकिन फिर भी ये क्या कहलाएगा, सबसे पहले पर्सनल, और वापस से क्या है ये, इंडिविजुअल, ठीक है। अब उसके बाद ग्रो मोर लिमिटेड अकाउंट, ये किसी कंपनी का नाम है, किसका नाम है ये, कंपनी का, तो वापस से ये क्या होगा, आर्टिफिशियल पर्सनल बोलोगे, तो ये पर्सनल अकाउंट, और यहाँ पे क्या लिख दोगे, आर्टिफिशियल, और क्या लिखोगे यहाँ पे, कंपनी है ना ये, ठीक है। नेक्स्ट कैश अकाउंट, कैश हकीकत में आपको दिखता है, रोकड़ा आप देख सकते हो, फील कर सकते हो, याद आया कैश अकाउंट, ठीक है। रियल अकाउंट इसके अंदर क्लासीफाई, रियल में दिख रहा है आपको, तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप, रियल अकाउंट। तो ये क्या है, इस तरीके से आपका क्लासिफिकेशन है, ठीक है ना। अब उसके बाद सब टाइप पे कुछ ऐसा कुछ लिखने का जरूरत नहीं है, रियल लिखो, आपको ये दिखता है, ठीक है। और रियल अकाउंट पे भी अगर आपको क्लासीफाई करना है, आपने सीखा था ना आर्टिफिशियल, रियल अकाउंट के अंदर क्या रियल आपने सीखा था, ठीक है ना, याद है ना रियल अकाउंट में क्या सीखा था आपने, टेंजिबल और इनटेंजिबल, जिसको आप देख सकते हो, बराबर है ना। तो रियल अकाउंट क्लासीफाई करना है सब टाइप, तो लिख दो टेंजिबल, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, Bank of India account. Bank of India ये क्या है, पर्सनल अकाउंट है, ये सबसे पहले पर्सनल अकाउंट में जाएगा। और कौन सा, आर्टिफिशियल, क्योंकि बैंक ऑफ इंडिया नाम का कोई आपको इंसान मिलने वाला नहीं है। Bank of Baroda loan account क्या है अभी यहाँ पे, Bank of Baroda loan account, तो ये भी क्या जाएगा, पर्सनल अकाउंट जाएगा, और ये भी क्या जाएगा, आर्टिफिशियल, ठीक है। तो प्लीज इतना जरा देख लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट में। तो अब तक हमारा पर्सनल और रियल के अंदर टेंजिबल इनटेंजिबल जिसको आप देख नहीं सकते हो, जैसे गुडविल था, पेटेंट्स था, कॉपीराइट्स थे, तो इस हिसाब से आपको ये करना है। प्लीज पिछला चैप्टर रिवाइज करो तभी ये आगे बढ़ना, ठीक है ना, उसके बिना बढ़ के मतलब नहीं है। फ्रेट, फ्रेट क्या है, फ्रेट सबसे पहले मीनिंग समझो। फ्रेट मतलब क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन। मुझे आपके लिए कुछ मंगाना है गुड्स, मुझे आपको बुक्स देने हैं, तो मुझे आपको खर्चा करके मंगाना पड़ेगा आपके लिए गुड्स, तो वो आएंगे तो उसका ट्रांसपोर्टेशन खर्चा होता है, तो अकाउंटिंग में उसको एक फ्रेट बोला करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ही कौन सा अकाउंट जाएगा, नॉमिनल अकाउंट, ठीक है। मेन टाइप क्या बनेगा ये, नॉमिनल अकाउंट। और ये क्या है, खर्चा है ना एक तरीके का, तो आप क्या बोलोगे यहाँ पे, एक्सपेंसेस, क्योंकि ये क्या है, खर्चा है। इंश्योरेंस प्रीमियम आपने पे किया है, इंश्योरेंस क्या किया आपने, पे किया है। जैसे आप एल आई सी में इंश्योरेंस निकालते हो तो आपको क्या करना है, कंपनी को पैसे देने हैं, एक्सपेंस नॉमिनल अकाउंट। तो यहाँ पे भी आप क्या लिखोगे, नॉमिनल अकाउंट, क्योंकि आपके जेब से क्या हो रहा है, खर्चा हो रहा है। और यहाँ पे भी क्या लिखोगे, एक्सपेंसेस। फिर क्या है, मशीन रिपेयर, ठीक है, क्या है, मशीन रिपेयर्स, मशीन को रिपेयर करने में खर्चा लगा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे ए सी चल रही है, ए सी को रिपेयर करना है हमारे लिए क्या होगा, एक तरीके की मशीन हो गई, हमें रिपेयर करने पे खर्चा देना है, कोई लेबर आएगा, खर्चा, वापस से खर्चे की बात हुई तो क्या होगा, नॉमिनल इनकम एंड एक्सपेंस। याद आ रहा है आपको, उसके अंदर हमने पढ़ा था expense and losses, income and gains, उसके फर्दर क्लासिफिकेशन थे किसके, नॉमिनल अकाउंट के। तो ये भी क्या होगा, नॉमिनल अकाउंट होगा।
और यहाँ पे भी क्या लिखोगे सब टाइप में, एक्सपेंसेस। ये सब आगे काम आने वाला है, ये अभी लेक्चर नहीं समझो तो अगला भूल जाना। फिर फिर क्या है, वेजेस। वेजेस भी कहाँ पे जाएगा, खर्चा। वेजेस मतलब क्या होता है, जैसे जो मैंने तुम्हारे लिए गुड्स मंगाए थे, बुक्स मंगाए थे, ट्रक भर के बुक आ गया है, ठीक है, तो बुक आ गया है, तो उसको ऑफिस हमारा है सेकंड फ्लोर पे, तो ग्राउंड फ्लोर से सेकंड फ्लोर तक कौन उठा के लेके आएगा, मैं उठाऊंगा, चलो यार मैं दो बॉक्स उठा लूंगा, और बाकी बड़े बड़े बॉक्स है, तो मैंने लोगों को हायर किया, पाँच सौ रुपये दिए, बोला ये सामान बस ऊपर पहुंचा दो, that is wages. वापस से किसकी बात हो रही है, खर्चे की बात हो रही है, तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, नॉमिनल अकाउंट, और क्या लिखोगे यहाँ पे, एक्सपेंसेस। डिविडेंड रिसीव्ड क्या है, डिविडेंड। अभी डिविडेंड क्या होता है जरा समझो। शेयर मार्केट सुना है आपने, तो शेयर्स आप खरीदते हो, आगे तो बहुत चीज़ है आपको डिटेल में पढ़ोगे, फिलहाल के लिए रखो शेयर। जैसे आप एफ डी में इन्वेस्ट करते हो, F D fix deposit, bank आपको क्या देता है, इंटरेस्ट। डिविडेंड रिसीव्ड, डिविडेंड मतलब क्या हुआ, यहाँ पे आपने पैसा इन्वेस्ट किया कंपनी में, तो जब आप कंपनी में कुछ शेयर खरीदते हो आपको मिलता है पैसा डिविडेंड के रूप में, तो ये आपकी इनकम होगी। बैंक में पैसा रखा, इंटरेस्ट मिला, यहाँ बैंक यहाँ पे कंपनी के शेयर खरीदे, डिविडेंड मिला। तो सबसे पहले ये क्या क्लासीफाई होगा, नॉमिनल अकाउंट, क्योंकि नॉमिनल अकाउंट में दो आते हैं, एक इनकम भी आता है और एक्सपेंस भी आता है, तो ये नॉमिनल अकाउंट, और यहाँ पे क्या लिखोगे, इनकम। ठीक है, एक एक शब्द के आपको मीनिंग भी बताते जा रहा हूँ धीरे धीरे, आगे तो आपको पढ़ना ही है थियरी के रूप में। बैड डेट्स, बैड डेट्स मतलब क्या हो जाता है यहाँ पे, बैड डेट्स, जैसे अगर मैं सिंपल एग्जांपल दूं, आपको मुझे फीस देनी है, ठीक है, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आपको मुझे दस हज़ार रुपये देने हैं, तो आप मुझे देते हो आठ हज़ार, दो हज़ार देते नहीं हो, ठीक है, मैं आपको दो बार फ़ोन करता हूँ, तीन बार फ़ोन करता हूँ, तो मुझे पता है पैसा आने वाला नहीं है, तो वो जो दो हज़ार है मैं क्या मानूंगा, बैड डेट्स, जो पैसे आने वाले थे अब आने वाले नहीं है, तो ये नुकसान हुआ है मेरा। क्या हुआ, ये कोई एक्सपेंस नहीं है, ये कोई मेरा बिजनेस, ऐसा मैं नुकसान एक्सपेंस करूंगा तो मुझे कोई फायदा होने वाला है क्या, कोई फायदा होने वाला नहीं, ये मेरा नुकसान है। तो एक्सपेंस एंड लॉसेस में फर्क है, समझ रहे हो। तो ये एक तरीके का क्या है, लॉस है, एक्सपेंस नहीं है। तो इस तरह आप क्या लिखोगे, वापस से क्लासिफिकेशन मेन हेड तो क्या होगा, नॉमिनल अकाउंट ही होगा, और यहाँ पे क्या लिखोगे आप, लॉसेस। बैड डेट्स रिकवर्ड, आप मुझे जानते हो, मैं भी आपको जानता हूँ, पैसे आपने नहीं दिए, पता है मुझे आप बाद में दे दोगे, तो मैंने अभी मान लिया कि छः महीने मतलब पैसा नहीं आने वाला, मैंने मान लिया, लेकिन आप फिर भी छः महीने बाद लॉकडाउन के बाद आपने लाके मुझे पुरानी फीस दे दी, बैड डेट्स रिकवर्ड, तो ये मेरे लिए क्या हो गया, गेन हो गया। तो अब मैं इसको क्या बोलूँगा, है तो वापस से क्या, नॉमिनल अकाउंट ही कहलाएगा, और क्या कहलाएगा, क्योंकि personal account, real account, nominal account, ये तीन टाइप के अलावा चौथा कोई टाइप ही नहीं है। अगर कोई इंसान आर्टिफिशियल की बात हो रही है, पर्सनल अकाउंट, कोई चीजों की बात हो रही है जो एक्चुअल में दिखता है, टेंजिबल इंटेंजिबल, रियल अकाउंट, खर्चा, इनकम या एक्सपेंस, ये सब के बारे में बात हो रही है, तो एक ही हेड है, that is nominal rent.
मेरा एक जगह है, ऑफिस है, मैंने रेंट पे दे दिया, पैसा आने वाला है, इनकम नॉमिनल अकाउंट। मैं जगह दूसरे का है, मैं रेंट भरता हूँ, ऑफिस मेरा नहीं है, मैं भरता हूँ रेंट, तो एक्सपेंस है, तो मेन नॉमिनल इनकम हो एक्सपेंस हो, ये सोचना है। मेरे लिए इनकम, सामने वाले के लिए एक्सपेंस, क्योंकि सामने वाला मेरा ऑफिस यूज कर रहा है तो मुझे पैसा दे रहा है, मेरे लिए इनकम है, वही रेंट सामने वाले के लिए एक्सपेंस है। इसके लिए हर अकाउंटिंग में अलग अलग कॉन्सेप्ट अलग अलग लोगों के हिसाब से सोचने पड़ते हैं। इसलिए अकाउंट्स में बोला जाता है आप किसका अकाउंटिंग कर रहे हो उसके बारे में सोचो। तो ये भी क्या हेड होगा, ये हेड होगा आपका नॉमिनल अकाउंट, और यहाँ पे क्या लोगे आप, इनकम ले लो या तो एक्सपेंस ले लो, आपको पता नहीं है। अगर इन रेंट रिसीव्ड होता तो आप इनकम कहलाते, रेंट पेड होता तो एक्सपेंस कहलाते। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से रख रहा हूँ। Mister Ajit sorry Messrs M slash S, mister नहीं मेसर्स अजीत अजीत एंड प्रतीश, ये कोई कंपनी का फर्म का नाम है, तो वापस ये कहलाएगा क्या, क्या कहलाएगा, पर्सनल अकाउंट। और क्या बोलोगे इसको आप, आर्टिफिशियल। और ये क्या है, कोई फर्म का नाम है, जो बिजनेस चल रहा है उसका नाम है, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी खर्चा, बिजली यूज कर रहे हो, पैसा पे कर रहे हो, वापस ये एक्सपेंस, तो ये किधर क्लासीफाई करोगे, नॉमिनल अकाउंट। और क्या लिखोगे यहाँ पे, एक्सपेंस है ना, तो एक्सपेंसेस। लैंड एंड बिल्डिंग, आपको दिख रहा है ना, लैंड है वो मेरी जगह है, बिल्डिंग वो पूरी खड़ी है, रियल दिख रहा है आपको, तो क्या लिखोगे, रियल अकाउंट। और क्या लिखोगे यहाँ पे, टेंजिबल, ठीक है, क्या लिखोगे, टेंजिबल। नेक्स्ट क्या है, व्हीकल्स। क्या है मेरे पास, दो तीन गाड़ी है, बाइक है, व्हीकल दिख रहा है आपको, वापस से क्या क्लासीफाई करोगे, रियल अकाउंट। समझ लो, मैं आपको लिखने को पूरा टाइम दूंगा। रियल अकाउंट और वापस से क्या लिखोगे, टेंजिबल। तो ये सब क्लासिफिकेशन है। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आ जाएंगे, आपको दस दे देंगे, classify into personal, real and nominal account, तो आपको उसको क्लासिफिकेशन करने आना चाहिए। इक्विपमेंट क्या है ये मेरे पास, मैं लिख रहा हूँ मोबाइल फोन क्या है, मेरे काम की चीज़ है, इक्विपमेंट है। मैं फोन करता हूँ सब बच्चों को, भाई आज पढ़ाई की कि नहीं की, मैसेज करते हैं, मशीनरी, इक्विपमेंट, तो ये भी क्या है क्या, रियल अकाउंट। क्या लिखोगे, टेंजिबल। उसके बाद क्या है हमारे पास यहाँ पे, क्लोजिंग स्टॉक। तो क्लोजिंग स्टॉक क्या है, क्लोजिंग स्टॉक सबसे पहले क्या होता है समझो, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक क्या है, क्लोजिंग स्टॉक दुकान में जो गुड्स बच जाता है, मैंने आपको फाइनेंशियल ईयर बताया फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च, तो थर्टी फर्स्ट मार्च को काउंटिंग करते हैं कि कितना गुड्स बचा है, तो जितना भी गुड्स बचा है उसको बोलते हैं कि ईयर एंडिंग का क्लोजिंग स्टॉक। तो ये आपको दिखता है हकीकत में? यस आपको दिखता है। तो आप क्या बोलोगे इसको? रियल अकाउंट। और क्या बोलोगे इसको? दिख रहा है आपको? यस। और इसको भी आप क्या बोलोगे? टेंजिबल। ठीक है। डिपॉजिट फ्रॉम एक्स अकाउंट, क्या है यहाँ पे? डिपॉजिट फ्रॉम एक्स, किसी इंसान का नाम है, तो ये किस पे जाएगा? पर्सनल अकाउंट। और क्या बोलोगे इसको? इंडिविजुअल, कोई इंसान का नाम है। पेटी कैश, पेटी कैश क्या होता है? जैसे छोटे मोटे जो खर्चे होते हैं, ठीक है, मैं जॉब करता हूँ, ठीक है, और जैसे बैटरी लाना है तो मैं जो ओनर है बोलता हूँ बैटरी लाना है, रिमोट का बैटरी खत्म हो गया, तो वो मुझे दस रुपये देते हैं, जा भाई बैटरी ले लगा दे। फिर मैं बोलता हूँ भाई आज क्या हो गया, ट्यूबलाइट खराब हो गई, तो पैसे मांगता हूँ, ट्यूबलाइट खरीद के लाता हूँ, तो ट्यूबलाइट लाया तो ट्यूबलाइट के अंदर क्या हो गया, तो बार बार पैसे, तो ओनर बोलेगा भाई एक काम कर, हज़ार रुपया रख, हज़ार रुपया रख, उसका क्या कर कि भाई जो भी खर्चा होगा महीने भर के बाद में हिसाब दे देना, कोई problem
नहीं है।
ठीक है। तो क्या कहलाएगा यहाँ पे? डिपॉजिट ऑफ एक्स इंडिविजुअल ना, कि बोलेंगे भाई चिल्लाएंगे, एक काम कर दो भाई हज़ार रुपया पकड़, तीस दिन होंगे, महीना खत्म होगा, जो भी खर्चा होगा, बैटरी लाना है, जो लाना है, ट्यूबलाइट बदलनी है, जो करना है, छोटा मोटा रिपेयर करना, मुझे हिसाब दे देना। That is petty cash, छोटा खर्चे, छोटे मोटे खर्चों के लिए जो पैसा दिया गया है, क्या एक्चुअल में कैश ही है, तो इसको भी क्या बोलोगे आप? Real account. क्या बोलोगे इसको भी आप? Real account. और क्या बोलोगे इसके अंदर क्या क्लासीफाई करना चाहोगे आप? बोलो। इसको भी आप क्या बोलोगे? दिखता है ना टेंजिबल, और इसको आप बोल सकते हो करंट एसेट। करंट एसेट्स मतलब क्या? जो एसेट, एसेट क्या होता है? जो आप बिजनेस पे बार बार यूज करोगे। करंट मतलब एक साल के अंदर आप इसको खत्म कर दोगे। आगे ये भी क्लासिफिकेशन आप सीखने वाले हो। अब क्या है next? Loan given to mister Harshad. क्या है यहाँ पे? Loan given to mister Harshad. Harshad कोई इंसान का नाम है, सीधी सी बात है। तो ये क्या क्लासीफाई होने वाला है? Personal account. और क्या होगा यहाँ पे? सब टाइप क्या होगा? Individual. Shares in A C C limited account, shares in A C C limited, कोई कंपनी के बारे में बात हो रही है यहाँ पे, तो वापस से पर्सनल अकाउंट जाएगा। और क्या बोलोगे आप? आर्टिफिशियल, ठीक है। और ये क्या है आपका? इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि आपने उस कंपनी में क्या खरीदे? शेयर्स खरीदे। अरे सॉरी एक मिनट, हाँ, शेयर्स आपने फिजिकल आपने दिखा है, क्या है आपका वो? इन्वेस्टमेंट है, रियल अकाउंट में जाएगा। कहाँ जाएगा ये? रियल अकाउंट में जाएगा।
Units in unit trust of India, ये भी म्यूचुअल फंड्स की तरह होता है। म्यूचुअल फंड क्या होता है, आप उसके अंदर इन्वेस्ट करते हो तो इन्वेस्टमेंट है, वापस ये किसके अंदर कहलाएगा, रियल रियल अकाउंट, क्योंकि आपको ये क्या है, इन्वेस्टमेंट, आपने पैसा वहां पे इन्वेस्ट किया है। इंटरेस्ट रिसीव्ड, एफ डी का जो मैं बात करता हूँ, एफ डी क्या है, एफ डी के इसमें क्या मिला है, पैसा मिला है। पैसा मिला है तो क्या है वो, पैसा मिला है ना आपको, तो आपकी इनकम है। इनकम मतलब कौन सा अकाउंट हो गया ये, nominal account. Goods loss in fire, goods goods का नुकसान हुआ है, जो दुकान में आग लग गई है तो गुड्स रियल में जले हैं ना, रियल में दिख रहे थे, गुड्स जल चुके हैं, तो ये कौन सा अकाउंट है, रियल अकाउंट। और क्या बोलोगे यहाँ पे क्या है ये, गुड्स। गुड्स परचेस, आपने माल परचेस किया है, एक्चुअल में गुड्स आया है, वापस ये क्या कहलाएगा, रियल अकाउंट। ठीक है, अब उसके बाद क्या है, वापस से ये क्या है, गुड्स परचेस मतलब क्या है, करंट एसेट्स है, है तो हकीकत में क्या है, गुड्स ही और कुछ है। गुड्स सोल्ड, वही माल लाया था वही माल बेच दिया, कुछ फर्क पड़ा, कुछ भी फर्क नहीं पड़ा, तो वापस से क्या बोलोगे इसको, रियल अकाउंट। है एक ही गुड्स, गुड्स परचेस किया था, गुड्स आया, वही माल जल गया है तो रियल। गुड्स सोल्ड, देखो नाम में कितना सिर्फ पीछे लग गया परचेस, मतलब माल बाहर से खरीद के लाए, बेचा, माल को बेचा, गुड्स जल गए तो वही गुड्स जल गए, तो गुड्स के आगे देखो कित, पीछे कितने वर्ड्स लगे, fire, purchase, sold, goods return. Return मतलब क्या, वही माल आपने किसी को बेचा, रिटर्न आ गया, रियल अकाउंट। वापस से क्लासीफाई किधर होने वाला है, रियल अकाउंट में क्लासीफाई होने वाला है, और किधर होने वाला है क्या, बिल्कुल भी नहीं। तो आपको दिख रहा है यहाँ पे भले छोटे मोटे वेरिएशंस है, है तो रियल अकाउंट, और क्या बोलोगे उसको, गुड्स। गुड्स रिटर्न इनवर्ड, वापस से गुड्स है, real account, goods. Mister Mohit drawings, Mister Mohit drawings मतलब क्या, देखो बिजनेस में जो पैसा डालता है उसको बोलते हैं कैपिटल, बिजनेस से पैसा निकालते हैं उसको बोलते हैं ड्राइंग्स। समझ में आया, ये बहुत Important वर्ड है, ये बार बार आपको आने वाला है। मोहित कैपिटल, पैसा इन्वेस्ट किया है मोहित ने, ठीक है, अब पैसा निकाला है उसने मोहित ने, that is drawings, तो वापस ये क्या कहलाएगा, पर्सनल अकाउंट, और क्या होगा यहाँ पे, इंडिविजुअल। ठीक है, तो इस तरीके से क्लासिफिकेशन आपको मैंने लिखा है, नोट्स आराम से आपने लास्ट लेक्चर में बनाए थे, ये आपका जब भी आप चालू करो इसको रिवाइज करना, उसके बिना आगे बढ़ना मत। और ये आगे अपना नेक्स्ट क्लासिफिकेशन हम और सीखने वाले हैं, एसेट्स, लाइबिलिटीज़ वगैरह में हम सीखेंगे, फिर हम एक बड़ा फ्ले एक अच्छा खासा सम लेंगे, उसके बाद आपको मैं बहुत सारे क्वेश्चंस दूंगा सॉल्व करने के लिए। ठीक है, आप बाद में पॉज कर करके लिख सकते हो, मैं आपको पाँच पाँच सेकंड के लिए रखता हूँ।
पर्सनल अकाउंट, पर्सनल के अंदर तीन, ठीक है, कौन से कौन से, नेचुरल, आर्टिफिशियल और क्या था, रिप्रेजेंटेटिव। फिर हमने पढ़ा रियल अकाउंट, टेंजिबल, इनटेंजिबल। फिर है नॉमिनल अकाउंट, नॉमिनल अकाउंट में क्या है, इनकम एंड और एक्सपेंस, लॉसेस, गेन, याद आया, expense and losses, income and gains. बहुत Important क्लासिफिकेशन है, मैंने एक साथ बहुत सारे आपके एग्जाम्पल्स कवर किए, आप Textbook में सॉल्व करते रहना, वहाँ पे आपको कुछ भी अलग मिलता रहेगा, प्लीज़ उसको अलग पेन से लिख दो ताकि आपको नेक्स्ट टाइम ध्यान रखें। अकाउंट एक क्वेश्चन है, हम पूरा थोड़ी पढ़ सकते हैं क्योंकि ये नाम है, जैसे ये नाम कहाँ से क्रिएट, शेयर्स, मैंने उस कंपनी में इन्वेस्ट किया तो शेयर्स तो कॉमन हो गया, कहाँ इन्वेस्ट किया, ए सी सी लिमिटेड। मैंने उसके म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया तो units in unit trust of India. तो ऐसे नाम, ट्रांजेक्शन मैंने आपको बताया था। गुड्स परचेस, मैंने उस बंदे से माल परचेस किया तो उससे गुड्स आए, तो अभी ये हम आगे हम पढ़ने वाले हैं। तो ये जो चीज़ें क्या है, साइकिल जब हम सीखते हैं ना तो साइड में व्हील लगाते हैं, तो ये व्हील वाली बात होगी। तो आगे देखो इसका उपयोग कैसे होने वाला है नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक प्लीज़ जितना हो सके रिवाइज करो और वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो ताकि उनकी भी पढ़ाई अच्छे तरीके से चालू रहे, ठीक है। Thank you.